नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले काफ़ी इंपॉर्टेंट और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है। जो भी Political Parties होती हैं चुनाव के दौरान उनको कुछ टाइम जो है वो दिया जाता है, जो सरकारी मीडिया होती है जैसे कि दूरदर्शन हो गई, ऑल इंडिया रेडियो होगी, प्रसार भारती हो गई, तो यहाँ पर जो सरकार के द्वारा जो फंडेड मीडिया है वहाँ पर उसका उपयोग वो चुनाव के लिए कैसे कर सकते हैं, उसके लिए क्या-क्या नियम है, इसको हम जानने वाले हैं। भाई टाइम कैसे दिया जाएगा, भाई कितना टाइम के लिए आप यहाँ पर प्रचार प्रसार कर सकते हो, क्या-क्या नियम हो सकते हैं, आप क्या बोल सकते हो, क्या नहीं बोल सकते हो, इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं। अभी ये फिलहाल चर्चा में क्यों आया ये विषय, इसके पीछे रीज़न ये है क्योंकि दो लीडर जो हैं, एक India Bloc के हो गए, सीपीआई के यानी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ Marxist, इनके जो लीडर हो गए जो सीताराम येचुरी जी हैं, वो यहाँ पर गए। तो इन्होंने क्या किया कि अपना भाषण यहाँ पर देना स्टार्ट किया, लेकिन इन जो दूरदर्शन है या ऑल इंडिया रेडियो हो गया, इनके जो अधिकारी हैं इन्होंने कहा कि आप जो भाषण दे रहे हैं इनमें से आपको कुछ शब्द जो हैं वो कट करने पड़ेंगे, सेंसर, सेंसर किया गया। जैसे कोई मूवी आती है ना तो उसमें कोई ऐसा सीन होता है कि भाई साहब ये हम पब्लिक को नहीं दिखा सकते, वो सेंसर कर देते हैं, यानी कि उसको कट कर देते हैं, सेंसर बोर्ड के पास जाते हैं। ऐसे इनकी स्पीच जो है वो सेंसर कर दी गई, कुछ शब्द जो है वो बदले गए, वहां पर काटे गए। तो यहाँ पर ये मुद्दा जो है तब जाके एक चर्चा का विषय बना कि भाई नियम क्या है, क्या बोल सकते हैं, क्या नहीं बोल सकते हैं, कितना टाइम दिया जाता है, किस आधार पे टाइम दिया जाता है। इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, दो विपक्षी नेता जो हैं और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के जो मार्क्सवादी हैं महासचिव सीताराम येचुरी जी और एक ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक के जो नेता जी हैं जो है जी देवराजन, इनको जो है यहाँ पर कि जो दूरदर्शन हो गए, ऑल इंडिया रेडियो हो गई, यहाँ पर अपनी स्पीच को आ, मतलब इनके लिए टाइम टाइम दिया गया था, टाइम एलोकेट किया गया था, ब्रॉडकास्ट का टाइम एलोकेट किया गया था कि भाई आप इतने बजे आपके जो भाषण है वो ब्रॉडकास्ट कर दिया जाएगा, टेलीकास्ट कर दिया जाएगा यहाँ पर। लेकिन आपका जो स्पीच है उसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो उसकी कुछ बातें जो हैं उनको चेंज करना पड़ेगा। अब ये जो चेंज करने की बात आई यहाँ पर, इन्होंने, ये जो दोनों लीडर हैं, इन्होंने ऑब्वियसली बोला कि ये जब चीज़ें जो की जा रही हैं वो बहुत ज़्यादा गलत है। हमारा जो एक आ, एक तरीके से बोलने का जो अधिकार है कि भाई हम किसी के विरोध बोल रहे हैं, हम किसी का विरोध करते हैं, उसको कहीं ना कहीं कर्टेल करने की कोशिश की गई है, ये इनके द्वारा बोला गया। खैर, येचुरी के जो चुनावी जो उन्होंने बोला, जो सीताराम येचुरी जी हैं, इन्होंने चुनावी बॉन्ड योजना के संदर्भ को हटाना पड़ा। जो आपको पता है कि इलेक्ट्रोल बॉन्ड जो करके काफ़ी ज़्यादा विषय जो था वो गरमाया हुआ था।
यहाँ पर इसको लेकर इसको लेकर क्या हुआ कि भाई आप ये सब चीज़ नहीं बोल सकते, ये बोला गया ऑफिशियल्स यानी ऑफिसर जो हैं ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन के जो ऑफिसर्स हैं उन्होंने ये बात बोल दी कि नहीं भाई आप ये शब्द यूज़ नहीं कर सकते हो। इसके अलावा आप क्या यूज़ नहीं कर सकते, आप सांप्रदायिक सत्तावादी शासन ये यूज़ नहीं कर सकते, आप कठोर कानून, कठोर यानी ड्रैकोनियन लॉ मतलब कि पीएमएलए यूपीए आपने जो बोला है वो आप यहाँ पे चीज़ों का यूज़ नहीं कर सकते। अनलॉफुल एक्टिविटी प्रिवेंशन एक्ट हो गया, उसके बारे में आप नहीं बोल सकते हो। इसके अलावा आप गवर्नमेंट को बैंक्रप्सी जो है शब्द उसके लिए मतलब गवर्नमेंट के लिए आप बैंक्रप्सी शब्द यूज़ नहीं कर सकते हो। जैसे कि कहा जा रहा है कि सरकार के ऊपर काफ़ी ज़्यादा कर्जा हो गया, वो बैंकरप्ट हो गई है, ऐसा नहीं बोल सकते। उसके लिए आप क्या यूज़ करिए, आप फेलियर यूज़ करिए। फिर वहाँ पर देवराजन जो है उनका जो एक वर्ड था मुस्लिम, उनको वो हटाना पड़ा। अब ये मुस्लिम क्यों ये यूज़ कर रहे थे, क्योंकि सीएए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यहाँ पर इसके बारे में इनको बोलना था, इसलिए यहाँ पर इनको बोला गया कि आप मुस्लिम शब्द यूज़ नहीं करते, नहीं कर सकते। अब इसके करके भी जो अपोजिशन है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इसका विरोध किया कि आपने इतने सारे शब्द या फिर इतने सारे जो यहाँ पर हमारे द्वारा जो स्पीच दी गई थी इनमें से बहुत सारी चीज़ें आपने चेंज करवा दी हैं, उनको हटवा भी दिया है, तो ये सब चीज़ें सही नहीं है, ये बात बोली गई। तो according to Prasar Bharati official, जो टीवी है, रेडियो है, वहाँ पर कुछ गाइडलाइंस हैं, सिंपल फॉलोइंग रूल हैं जो भाई साहब Election कमीशन ऑफ India के द्वारा बताए गए हैं। जो भी स्टेट रन फंडेड जो ब्रॉडकास्टर होते हैं उनको वो सब चीज़ें माननी पड़ती हैं, चाहे वो दूरदर्शन हो, जो एआईआर हो। यहाँ पर इन्होंने रूल के पालन किया। अब इधर बोल रहे हैं कि हम हमारे ऊपर ये एक तरीके से गलत चीज़ों का यूज़ किया गया है, हमें बोलने की आज़ादी नहीं दी गई। खैर अब आ जाते हैं हम जो रूल हैं उनके ऊपर, जो टाइम है उनके ऊपर, वो टाइम कितना दिया जाता है। देखिए उन्नीस सौ अट्ठानवे के जो लोकसभा चुनाव हुए थे उसके बाद जो मान्यता प्राप्त जो एक तरीके से जो रजिस्टर्ड है, रिकग्नाइज्ड है, रजिस्टर्ड अलग पार्टी होती है, रिकग्नाइज्ड अलग पार्टी होती है, इस चीज़ का भी ध्यान रखना। जो रिकग्नाइज्ड जो पार्टीज हैं, जो मान्यता प्राप्त जो राजनीतिक दल हैं, चुनावों के दौरान जो है राज्य के स्वामित्व वाले यानी कि जो जिसे सरकार हैंडल करती है, जैसे टेलीविजन, रेडियो होगी, उनके स्वतंत्र रूप से उपयोग करने की अनुमति दी गई थी। ईसीआई यानी Election कमीशन ऑफ India ने यह तय किया था कि भाई चुनाव अभियान शुरू होने से पहले प्रत्येक जो मान्यता प्राप्त जो रिकग्नाइज्ड Political Parties हैं उनके पास जो चाहे वो पॉलिटिकल नेशनल पार्टी हो चाहे वो राज्य पार्टी हो, उनको कितना समय दिया जाएगा वो election commission of India decide करेगा। जो राष्ट्रीय पार्टी है दूरदर्शन के लिए, राष्ट्रीय पार्टियों को दूरदर्शन के राष्ट्रीय प्रचार के लिए, देखिए ध्यान रखना, नेशनल चैनल पर कम से कम 10 घंटे दिए जाएंगे और जो क्षेत्रीय यानी रीजनल चैनल है उसके लिए 15 घंटे दिए जाएंगे। वहीं आकाशवाणी यानी ऑल इंडिया रेडियो के लिए बात करें तो 10 घंटे नेशनल लेवल की बात हो रही है और क्षेत्रीय लेवल पर 15 घंटे की बात हो रही है। समझ में आ गई? यानी दूरदर्शन पर नेशनल के ऊपर बात कर रहे हैं तो आप 10 घंटे, अगर रीजनल यानी क्षेत्र के ऊपर बात कर रहे हैं तो 15 घंटे, यानी कि कम से कम उनको 30 घंटे दिए जाएंगे एक तरीके से क्षेत्रीय लेवल के ऊपर। वहां पर चाहे वो आकाशवाणी मिला लें, एआईआर मिला लो, प्लस में दूरदर्शन मिला लो, तो इन दोनों को मिलाकर टोटल 30 घंटे का समय यहाँ पर दिया गया था। अब 28 मार्च को ईसीआई ने 2024 में के चुनावों के लिए छह पार्टियां जैसे आप, बसपा, भाजपा, सीपीआई, Congress और कॉनराड संगमा की नेशनल पीपल्स पार्टी और 59 राज्य पार्टी में से प्रत्येक को ब्रॉडकास्ट और टेलीकास्ट का समय जो है वहां पर दिया गया था। राष्ट्रीय दलों के निर्धारित 10 घंटे में से दूरदर्शन और आकाशवाणी दोनों के लिए साढ़े चार घंटे तो दे दिए भाई। दूरदर्शन प्लस में यहाँ पर आकाशवाणी यानी दूरदर्शन और आकाशवाणी के लिए कितने दे दिए, साढ़े चार घंटे। फिर जो साढ़े पांच घंटे वो कहाँ गए, देखिए साढ़े पांच घंटे जो 2019 में जो लोकसभा चुनाव में वोट शेयर के आधार पर उनको समय दिया गया था, भाई आपके वोट शेयर कितना आ रहा है, इसके ऊपर ये जो फॉर्मूला है वो भी यूज किया गया था कि भाई आपने वोट शेयर ज्यादा है तो आपको इस अकॉर्डिंग, आपकी सहूलियत के अकॉर्डिंग आपको टाइम दे दिया जाएगा। क्लियर। अब जो भाषण जो दिया जाता है, जो स्पीच दी जाती है, उसके क्या रूल हैं भाई? आपको टाइम का पता चल गया कि भाई टाइम ऐसे दिया जाता है, 10 घंटे का, 15 घंटे का, ये टाइम हो गया। अब 2019 के Election के ऊपर भी डिपेंड था भाई आपका रैंक क्या आया था, एक तरीके से समझ लो ना, हमारे कॉलेज के अंदर एडमिशन होते हैं या फिर गवर्नमेंट जॉब में जब हमारा सिलेक्शन होता है तो वो रैंक के ऊपर डिसाइड करता है आपका रैंक क्या आया था। तो अब बात करते हैं कि जो स्पीच है, वो जो कंटेंट है, जो स्पीच का जो कंटेंट है वो कैसा होना चाहिए। तो पार्टियों को और उनके वक्ताओं से अपेक्षा की जाती है कि वो रिकॉर्डिंग से, एक तो ऐसा नहीं है कि वो लाइव टेलीकास्ट करेंगे, लाइव नहीं जाते हैं, वो पहले रिकॉर्डिंग करते हैं। अब रिकॉर्डिंग से 3 से 4 दिन पहले जो है वो अपनी प्रतियां, मतलब कि जो भाषण की जो एक तरीके से ट्रांसक्रिप्ट होती है, आप क्या बोलेंगे वो आप एक बार हमें जमा करा दीजिए 3 से 4 दिन पहले। अब वो 3 से 4 दिन पहले आप जमा कराएंगे तो आकाशवाणी और दूरदर्शन स्टेशन क्या करेंगे, जो उनसे उनके जो ऑफिसर्स हैं वो उनको अप्रूव करेंगे, हाँ भाई बिल्कुल ठीक है, ये चीज़ें हमारे रूल्स के अकॉर्डिंग चीज़ें चल रही हैं। ईसीआई के जिस दिशा निर्देश हैं, जो गाइडलाइंस हैं, उन्होंने बोला है कि आपकी जो स्पीच है उसके अंदर क्या नहीं होना चाहिए, अन्य देशों की आलोचना नहीं करनी है आपको, धर्म और समुदाय के ऊपर कोई भी हमला नहीं करना है, कुछ भी अश्लील या मान हानिकारक मान हानिकारक ऐसा या हिंसा भड़काने वाली चीजें नहीं बोलनी है, अदालत की अवमानना के समान कुछ भी या राष्ट्रपति या न्यायपालिका की अखंडता के खिलाफ आक्षेप, एकता, संप्रभुता, अखंडता को प्रभावित करने वाली कोई भी बात ऐसी नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर उसको ये रोक लगाते हैं। राष्ट्र की और किसी भी व्यक्ति के नाम से कोई भी आलोचना नहीं की जाएगी, ये बात भी बोली गई। हालांकि देवराजन और येचुरी दोनों, जिनके संपादित भाषण जो 16 अप्रैल को दूरदर्शन पर प्रसारित किए गए थे, अपने भाषण में जो इन्होंने बदलाव किए वो उससे खुश नहीं थे। ऑब्वियसली खुश क्यों नहीं होंगे, क्योंकि देखिए काफी सारी चीजें इनको हटा दी, उनको वो बोलने की अनुमति नहीं दी गई। अब इनके ऊपर इनका क्या कहना था, देखिए दूरदर्शन पे इन्होंने बोला, येचुरी जी ने बोला, देखिए दूरदर्शन पर जो मेरा संबोधन के पार्ट पर जो सेंसरशिप किया गया वो एक तरीके से मैं उसके खिलाफ असहमति, देखिए लोकतंत्र में मैं असहमति का जो मेरा अधिकार है उसको कहीं ना कहीं खंडन किया गया है, उसको मुझसे छीन लिया गया है, ये बात उन्होंने बोली। उन्होंने कहा कि जो दिवालियापन शब्द हटाने की बात बोली, उसको विफलता उसमें बदलने की बात जो कहा, वो कहीं ना कहीं केवल सत्तावादी चरित्र का समर्थन करते हैं। मतलब कि सरकार जो है वो अपने फेवर में चीज़ों को लेने लेने जा रही है, वो अपने खिलाफ कोई क्रिटिसिज्म हो रहा है वो नहीं करने दे रही। येचुरी ने महानिदेशक दूरदर्शन को एक पत्र में ये बात सारी लिखी थी। देवराजन ने द इंडियन एक्सप्रेस को बताया कि जब उन्हें अपने भाषण में जो मुस्लिम शब्द हटाने को कहा गया था, भाई उनको ये बहुत ज़्यादा एक तरीके से गलत लगा। वो गलत क्यों लगा? क्योंकि वो सीए की बात करने वाले हैं और सीए की जब वो बात कर रहे हैं तो सीए में आपको पता है कि मुस्लिम तो वहाँ पर इंक्लूडेड है नहीं, तो जब तक मैं मुस्लिम शब्द नहीं बोलूँगा तो आप कैसे पता करेंगे कि भाई हम मैं किसकी बात कर रहा हूँ। हालांकि ऑब्वियसली सीए की सारी चीज़ें पता थी, बावजूद उसके उन्होंने ये बोला कि मुस्लिम मुस्लिम शब्द नहीं बोलने दिया गया। ये भी एक काफ़ी ज़्यादा हंसी की चीज़ बन जाती है। फिलहाल ईसीआई ने दूरदर्शन और जो हो गया हमारे सामने, एक मिनट, ये क्या है, ए I R, A I R यही है ना, कभी कभी Hindi पढ़ने में भी दिक्कत हो जाती है। ईसीआई ने दूरदर्शन और एआईआर पर सीपीआईएम को चौवन चौवन मिनट और ये क्या है भाई, A I F B, A I F B को दोनों मीडिया पर छब्बीस छब्बीस मिनट जो है वो आवंटित किए थे। क्लियर हुआ? तो ये तो थी आज के सामने एक छोटा सा टॉपिक, लेकिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक लगा होगा, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो मुझे कैसे समझाएंगे, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और कुछ ज़्यादा पसंद आ गए हैं तो भाई साहब शेयर कर सकते हैं चैनल को, वीडियो को भी। पीडीएफ के लिए मैं आपको फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। केवल इसलिए नहीं आपको इंटरेस्टिंग लगा, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको ये चीज़ें जाननी होती है, तो एग्जाम में लिख करके आएंगे तो इसके लिए चीज़ें सामने चाहिए होती हैं। क्लियर? तो बस आज के लिए इतना था। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।